Hyderabad फिर 250 के पार, दिल्ली में रनों की आतिशबाजी, हैदराबाद को लगा रिकॉर्ड तोड़ने की आदत, रचा इतिहास। नमस्कार दोस्तों, टाटा आईपीएल 2024 का पैंतीसवां मुकाबला दिल्ली कैपिटल बनाम सनराइजर्स हैदराबाद टीम के बीच अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में खेला। रोमांचक आतिशबाजी मुकाबले में हैदराबाद की टीम ने दिल्ली कैपिटल की टीम को सड़सठ रन से रौंदकर ऐतिहासिक जीत दर्ज की। हैदराबाद की टीम इस जीत के बाद आईपीएल 2024 के ताजा पॉइंट्स टेबल में हड़कंप मचा दिया है। सात मुकाबले में पांच जीत के साथ दस अंक लेकर दूसरे स्थान पर छलांग मार दी है, जबकि राजस्थान रॉयल्स की टीम पहले स्थान पर, कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम तीसरे स्थान पर खिसक चुकी है। दिल्ली कैपिटल की टीम इस हार के बाद सातवें स्थान पर बनी है। टॉस हारने के बाद पहले बैटिंग करने उतरी हैदराबाद के दोनों सलामी बल्लेबाज ट्रेविस हेड और Abhishek Sharma पहली गेंद से ही छक्के चौकों की झड़ी लगाना शुरू कर दिया। किसी भी गेंदबाज को नहीं छोड़ा। पावर प्ले में आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा रन बनाया, 125 रन जोड़ दिए। Abhishek Sharma का पहला विकेट 135 रन के स्कोर पर गिरा। 12 गेंद पर 46 रन की ताबड़तोड़ पारी खेलकर आउट हुए। इस खतरनाक पारी को kuldeep yadav ने ब्रेक लगाया। दोस्तों, ट्रेविस हेड 19 गेंद पर अर्धशतक लगा दिया था। मार्करम एक रन बनाकर kuldeep yadav का शिकार हुए। ट्रेविस हेड अगले ही ओवर में अक्षर पटेल के हाथों बोल्ड आउट हुए। ट्रेविस हेड दो सौ अठहत्तर की स्ट्राइक से ग्यारह चौका और छह छक्के की मदद से नवासी रन की पारी खेली। हैदराबाद 350 रन की ओर तेजी से बढ़ रहा था। लगातार झटके लगने के बाद shahbad Ahmad की नाबाद 29 गेंद पर छप्पन रन की पारी के बदौलत सनराइजर्स हैदराबाद की टीम सात विकेट खोकर दो सौ छह रन बनाई, जो आईपीएल का चौथा सर्वोच्च स्कोर बना। दोस्तों, इस पारी में कुल 22 छक्का हैदराबाद के बल्लेबाजों के द्वारा उड़ाया गया। shahbad Ahmad IPL करियर का पहला अर्धशतक लगाया। वहीं kuldeep yadav Delhi capital की टीम की ओर से तीन विकेट चटकाए। दो सौ सड़सठ रन के जवाब में दिल्ली कैपिटल की टीम की शुरुआत खराब रही। 25 रन पर दोनों सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ वापस चले गए। जैक फ्रेजर 18 गेंद पर पैंसठ रन और पारुल 22 गेंद पर 42 रन की पारी से दिल्ली की टीम गेम पर बनी रही। इनका विकेट गिरते ही दिल्ली कैपिटल की रन गति पर ब्रेक आया और लगातार विकेट का पतझड़ चालू हो गया। दोस्तों, कप्तान ऋषभ पंत का 44 रन का पारी बेकार गया। इस तरह दिल्ली कैपिटल की टीम एक ऐतिहासिक रोमांचक मुकाबले में सड़सठ रन से मुकाबला हार गई। ट्रेविस हेड की शानदार कमाल की बल्लेबाजी के लिए मैन ऑफ the match चुना गया। दोस्तों, क्या सनराइजर्स हैदराबाद की टीम आईपीएल 2024 का ट्रॉफी जीत सकती है? अपना राय कमेंट करके जरूर दें। साथ ही IPL 2024 डेली हाईलाइट्स और सभी प्रकार के अपडेट न्यूज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके जरूर जाइए। वीडियो का लाइक टारगेट 50 है। जय हिंद।